साथियों, हम तो काशी वासी हैं, और कबिर्दास जी ने कहा है, कबिर्दास जी ने कहा है, सेवक फल मांगे नहीं, सेव करे दिन रात, सेवा करने वाला सेवा का फल नहीं मांगता है, दिन रात निश्वार्थ भाव से सेवा करता है, दूसरों की निश्वार्त सेवा के हमारे यही संस्कार है जो इस मुश्किल समय में देश वाच्चों के काम आ रहे हैं इसी भावना के साथ केंद्र सरकार ने भी निरंतर प्रयास किया है कि कोरोना काल के इस समय में सामान ने जनकी पीड़ा को साजा किया जाए उसको कम करने के लिए लगातार कोशिश की जाए गरीब को राशन मिले उसकी जेब में कुछ रुपिये रहे उसके पास रोजगार हो और वो अपने काम के रहे रण ले सके इन सभी बातों पर ध्यान दिया है साथियों आज भारत में असी करोड से जादा लोगों को यहां करा बहुत बड़ा है असी करोड से जादा लोगों को मुप्त राशन दिया जा रहा है इसका बहुत बड़ा लाब मनारस के भी गरीबों को स्रमिकों को हो रहा है आप कल्पना कर सकते हैं कि भारत अमेरिका से भी दो गुनी आबादी से अमेरिका की जो टोटल जनसंग है उसे डबल लोगों को एक पैसा लिए बिना उनका भरण पोशन कर रहा है और अब तो इस योजना को नवंबर अंत तक यानि दिपावली और छट पुजा यानि तीस नवंबर तक इसको बढ़ा दिया गया है हमारी कोशिच यही है कि किसी गरीब को त्योहारों के समय में खाने पीने की कमी ना हो खाने के साथ साथ लोकडाउन के कारण गरीब को खाना पकाने के लिए इंधन की दिक्कत ना हो इसके लिए उजवला योजना के लाभार्थियों को पिछले तीन महेने से मुप्त गैस सिलिंडर दिया जा रहा है साथियों गरीबों के जनदन खाते में हजारों करोर रुप्य जबा कराना हो या फिर गरीबों के स्रमीकों के रोजगार की चिंता छोटे उद्योगों को रहेडी ठेला लागाने वालों को आसान रण अपलब्द कराना हो या खेती, पशुपालन, मचली पानन और दुसरे कामों के लिए अइतियासिक फैस्क ले और सरकार ने लगातार काम किया है कुछ दिन पहले ही 20,000 करोड रुपे की मत्स संपदा योजना को भी मंजुरी दी गई है इसका लाब भी इस खेत्र के मचली पालकों को होगा इसके अलाबा यहाँ यूपी में कुछ दिन पहले ही रोजगार और स्वरोजगार के लिए एक और विश्यस अभ्यान चलाया गया है इसके तहित हमारे जो हस्तसिल्पी हैं बुनकर है दूसरे कारिकर है या फिर दूसरे राज्यों से जो भी स्रविक साथी गाव लोटे हैं ऐसे लाखों कामगारों के लिए रोजगार की व्यवस्ता की गई है